नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। साल 2008 में गुजरात के अहमदाबाद में हुए सीरियल बम धमाकों के मामले में ही दोषियों को सजा सुना दी गई है और विशेष न्यायाधीश ए आर पटेल की अदालत ने उनचास अभियुक्तों में से 38 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है। आपको बताते चले कि इन 38 दोषियों को आईपीसी 302 के तहत ही फांसी दी गई है और बाकी 11 दोषियों को उम्र कैद हुई है। कुल 7015 पेज का फैसला है। अहमदाबाद में 26 जुलाई 2008 को हुए सिलसिलेवार बम धमाके में ही 70 मिनट के भीतर छप्पन लोगों की मौत हो गई थी और 200 से अधिक घायल भी हो गए थे। अदालत में तेरह साल से ही ज्यादा समय तक का मामला चलने के बाद ही गत सप्ताह उनचास लोगों को दोषी ठहराया गया और 28 अन्य को बरी कर दिया गया। आपको बताते चले कि सोमवार को अभियोजन पक्ष के दलीलें खत्म की गई थी और अभियुक्तों को भी अधिकतम सजा देने का अनुरोध किया गया था। अदालत ने 77 अभियुक्तों के खिलाफ पिछले साल सितंबर में ही मुकदमे की कार्रवाई खत्म की थी और विचाराधीन 78 आरोपियों में से एक सरकारी गवाह बन गया था। पुलिस का दावा है कि उक्त आरोपी आतंकी संगठन इंडियन मुजाहिदीन से ही जुड़े हैं। आरोप था कि इंडियन मुजाहिदीन के आतंकवादियों ने 2002 में हुए गोधरा दंगे का प्रतिशोध लेने के लिए बम धमाके की साजिश रची थी। वहीं भारत ने सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिन लुंग द्वारा ही भारतीय सांसदों के बारे में की गई टिप्पणी पर कड़ी नाराजगी दर्ज कराई है। सिंगापुर के ही पीएम ली सिन लुंग ने ही लोकतंत्र को मजबूती देने के लिए भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की तारीफ की थी और वर्तमान भारतीय सांसदों पर दर्ज क्रिमिनल केसों का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था कि विश्व में राजनीति बदल रही है और राजनीतिक वर्ग में लोगों का विश्वास घट रहा है। देश में लोकतंत्र को कैसे काम करना चाहिए, इस पर बोलते हुए लुंग ने जवाहरलाल नेहरू का नाम लिया था और इसके आगे उन्होंने कहा था कि नेहरू का भारत ऐसा बन गया है जहां पर लोकसभा में आधे सांसदों के खिलाफ दुष्कर्म और हत्या के आरोपी लंबित हैं और भारत के विदेश मंत्रालय ने इस टिप्पणी को ही गैर जरूरी बताते हुए सिंगापुर के उच्चायुक्त साइमन वोंग को तलब भी किया है और उन्हें स्पष्ट कर दिया है कि भारत इस तरह की टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं करेगा। ये सही नहीं है। दोनों देशों के बीच बेहतर संबंध के लिए इसे बचना चाहिए।
अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के भाई इकबाल कास्कर की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इकबाल कास्कर को प्रवर्तन निर्देशालय ने कस्टडी में भेज दिया गया है। ईडी इकबाल कास्कर को ही थाने जेल से लेकर ही रवाना हो गई है और आज कास्कर को ही ईडी मुंबई के विशेष पीएमएलए कोर्ट में ही पेश करेगी। स्थानीय अदालत ने आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय द्वारा ही दर्ज धन शोधन के एक मामले में ही इकबाल कास्कर के खिलाफ बुधवार को पेशी वारंट जारी किया था और पेशी वारंट जारी करते हुए विशेष न्यायाधीश एमजी देशपांडे ने कहा था कि आरोपी को शहर से ही यहां लाने 18 फरवरी को अदालत के समक्ष पेश करने की पूरी व्यवस्था ईडी द्वारा की जाएगी। अदालत ने कहा कि जांच एजेंसी रंगदारी के मामलों में उसे फिर से वापस भी भेजेगी। कास्कर से पूछताछ करने की ईडी से इस पहल से ही एक दिन पहले ही एजेंसी ने ही अंडरवर्ल्ड में धन को लेन देन और अवैध संपत्ति सौदों पर भी हवाला लेन देन से जुड़े धन शोधन के एक मामले की जांच के संबंध में मुंबई में ही कई जगहों की तलाशी ली थी और एजेंसी ने 10 जगहों की तलाशी ली थी और जिनमें उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई विस्फोट में सरगना दाऊद इब्राहिम की बहन दिवंगत हसीना पारकर और गैंगस्टर छोटा शकील के रिश्तेदार से जुड़े परिसर में भी शामिल है। ये कार्रवाई धन शोधन निषेध कानून के तहत की गई है। आपको बताते चले कि ईडी का ये मामला हाल ही में राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकारक द्वारा दर्ज प्राथमिकी पर आधारित है और एनआईए ने ही यूपीए के तहत मामला दर्ज किया है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी द्वारा रोड शो के दौरान बिहार और यूपी के लोगों के संबंध में दिए गए विवादित बयान पर बिहार में सियासत गर्म हो चुकी है और इस मुद्दे को ही बिहार एनडीए के नेता लगातार प्रतिक्रिया दे रहे हैं और इसी क्रम में ही बीजेपी के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मनीष कुमार ने भी गुरुवार को पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी के खिलाफ राजधानी के कदमकुआ थाने में लिखित आवेदन दिया है और मामला दर्ज करने का अनुरोध, अनुरोध जो है वो भी किया है। आपको बताते चले कि मनीष कुमार ने मांग की है कि मुख्यमंत्री चन्नी पर ही कानूनी कार्रवाई की जाए और पुलिस उनको गिरफ्तार करे। मनीष ने कहा कि कांग्रेस हमेशा ही क्षेत्रवाद और फैला कर ही देश को तोड़ने का काम करती रही है। हमारे देश में ही कानून है कि कोई भी देश का नागरिक कहीं भी जाकर काम कर सकता है, व्यवसाय कर सकता है, लेकिन चन्नी ने इस बात को झुठलाने का काम किया है। आज पंजाब जिस जगह पर है उसमें कहीं ना कहीं बिहारी भाइयों का योगदान है।
पंजाब विधानसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी के पूर्व सांसद धर्मवीर गांधी ने अरविंद केजरीवाल को निशाने पर लिया है। धर्मवीर गांधी ने अरविंद केजरीवाल पर पंजाब को बांटने के आरोप लगाए हैं। धर्मवीर गांधी ने चुनाव आयोग के अरविंद केजरीवाल के बयानों पर एक्शन लेने की मांग भी की है। आपको बताते चले कि धर्मवीर गांधी ने ही अरविंद केजरीवाल के दो दिन पहले के एक बयान का जिक्र किया है और इस बयान में ही अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि लुधियाना में एक हिंदू बिजनेसमैन उनमें मिलना आया है और कहा कि पंजाब में ही हिंदुओं को असुरक्षित महसूस होता है। और धर्मवीर गांधी ने कहा कि अरविंद केजरीवाल झूठी कहानी बना रहे हैं, यहाँ धर्म के आधार पर लोगों को बांटने की कोशिश हो रही है। 1980 के दशक में भी हिंदुओं और सिखों का रिश्ता बहुत ही ज्यादा अच्छा था। वहीं केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने ही मीडिया से बात करते हुए कहा कि पीएम मोदी ने ही मुस्लिम महिलाओं के लिए कई कार्यकरणी जो है वो काम किए हैं और कल मुस्लिम महिलाएं भी मोदी मोदी कर रही हैं और यही वजह है कि पाखंडी पॉलिटिकल प्रोग्राम चलाने वाले लोगों के बीच ये बेचैनी का कारण बना हुआ है। उन्होंने कहा कि वो भ्रम और भय का वातावरण पैदा करना चाहते हैं, इसका अभियान शुरू कर दिया गया है और इससे किसी को कोई फायदा नहीं है। गौरतलब है कि कल पीएम मोदी ने ही यूपी के फतेहपुर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए तीन तलाक के खिलाफ कानून का विरोध करने के लिए विपक्षी दलों पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि तीन तलाक का विरोध कर रही पार्टियां स्वार्थी है और ये उनके बारे में नहीं सोचते जो इनको वोट दे रहे हैं। वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के जालौन में ही माधवगढ़ विधानसभा सीट पर चुनावी रैली को संबोधित किया और यहां पर 20 फरवरी को विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग होगी और प्रचार का शोर आज थम जाएगा। आपको बताते चले कि इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार पर भी निशाना साधा और लोगों को बताया कि राज्य में सपा की सरकार तो वो क्या-क्या कदम उठाएगी। और अखिलेश यादव ने कहा कि पहले चरण से ही गठबंधन ने बढ़त बना लिए है और दूसरे चरण में जो वोट पड़ा है उसके बाद तो गठबंधन ने शतक लगा लिया है और इसके साथ ही तीसरे और चौथे चरण के बाद जो मतदान होगा और समाजवादी पार्टी की सरकार बन जाएगी। और सपा अध्यक्ष ने कहा कि ये सरकार गौशाला के नाम पर पैसा लूट रही है, यूपी को बचाना आपका काम है, सांड की टक्कर से लोगों की जान जा रही है। अखिलेश यादव ने कहा कि कोरोना के समय पर ही ये लोग ना दवा दे पाए और ना अस्पताल दे पाए, ना ऑक्सीजन दे पाए। अगर समय पर लोगों को ऑक्सीजन दी जाती तो कितने लोगों को जान बच सकती थी। और इसके साथ ही अखिलेश यादव ने कहा कि हमें तीसरे चौथे चरण के बाद पीछे नहीं मुड़ना है और जब तक सातवें चरण में चुनाव जाएगा, आप पता कर लेना बीजेपी के भूतों का जो भूत है वो नाचेगा और इसलिए इन झूठों से ही बचाओ हमें। अखिलेश ने आगे ये भी कहा कि जिनके पास परिवार नहीं है वो परिवार वालों का दुख नहीं समझ सकते। उत्तर प्रदेश में सीएए विरोधी प्रदर्शनकारियों से जब्त की गई संपत्ति फ़िलहाल लौटाई जाएगी। यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि उसने दिसंबर 2019 में भेजे गए तोड़फोड़ की भरपाई के नोटिस वापस ले लिए हैं और अब नए कानून के आधार पर ही दोबारा प्रतिक्रिया शुरू की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी अनुमति देते हुए कहा कि लोगों से वसूल किया जाएगा हर्जाना और राज्य सरकार वापस कर दे और नए कानून के तहत बने क्लेम ट्रिब्यूनल के आदेशों के बाद ही दोबारा वसूली करे। आज यूपी सरकार के लिए पेश राज्य के एडिशनल एडवोकेट जनरल गरिमा प्रसाद ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि 14 और 15 फरवरी को ही नया आदेश जारी कर सभी पुराने नोटिस वापस ले लिए गए हैं और इन सभी दो सौ चौहत्तर मामलों की फाइनल जो फ़ाइल है वो क्लेम ट्रिब्यूनल को ही भेजी जाएगी। जजों ने इसकी सराहना की है और इस बीच ही याचिकाकर्ता परवेज आरिफ टीटू के लिए पेश वकील नीलोफर खान ने कहा है कि दिसंबर 2019 से लेकर अब तक छोटे दुकानदार, रिक्शा चालक जैसे लोग परेशान हैं। उनकी संपत्ति एक ऐसी प्रक्रिया के तहत जब्त है जो अब निरस्त नहीं की गई है और इसके साथ ही वसूल की गई धनराशि और संपत्ति तुरंत लौटाई जानी चाहिए। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सीएम योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को मैनपुरी की ही करहल विधानसभा में जनसभा की और इस दौरान ही सीएम ने कहा कि मैं कल देख रहा था कि सपा और के प्रत्याशी जो है वो अखिलेश यादव नामांकन के लिए ही करहल आए थे। तब उन्होंने कहा कि अब दोबारा सर्टिफिकेट लेने के लिए जाऊँगा, लेकिन एसपी सिंह बघेल ने उनको पाँचवें दिन ही यहाँ आने पर मजबूर कर दिया। उनकी स्थिति आसमान से ही टपके हुए खजूर पर अटके वाली हो गई है। इसके साथ ही बीजेपी नेता ने कहा कि 2017 में हम लोग आए थे और हम लोगों ने कहा था कि राम लल्ला हम आएँगे और मंदिर वहीं बनवाएँगे और हम लोगों ने जो कहा वो किया। और इसके साथ ही कहा कि सपा, बसपा या कांग्रेस कराती, इसके बाद उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगाया है। आपको बता दें, उन्होंने कहा कि जिस कोरोना ने ही पूरी दुनिया को रोक दिया और वो राम मंदिर का रास्ता नहीं रोक पाया, साल 2023 में ही भगवान राम का भव्य मंदिर अयोध्या में तैयार होगा और राम मंदिर भारत का राष्ट्रीय मंदिर होगा। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव को स्वघोषित प्रत्याशी है और उन्होंने कहा कि सपा नेता टीका नहीं लगवा रहे थे, अगर टीका नहीं लगवाएँगे तो कोरोना कैसे पीछा छोड़ेगा और ये हमारे हित चिंतक नहीं, हमारी जान के साथ खिलवाड़ कर रहे थे।
टीम इंडिया के दिग्गज spinner R Ashwini IPL mega auction 2022 में ही राजस्थान रॉयल्स के हिस्से आए हैं। राजस्थान फ्रेंचाइजी ने ही पांच करोड़ की बोली लगाकर उन्हें अपनी टीम में शामिल किया था। अब फ्रेंचाइजी ने ही उनका एक वीडियो इंटरव्यू अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया है और इस वीडियो में ही आर अश्विनी राजस्थान रॉयल्स को तो बेहद खास टीम बता रहे हैं, लेकिन साथ ही अपनी कुछ पुरानी भड़ास भी निकालते हुए दिखाई दे रहे हैं। अश्विनी कहते हैं कि राजस्थान रॉयल्स टीम आईपीएल के शुरुआत से ही दर्शकों की फेवरेट टीम रही है और ऐसा इसलिए क्योंकि ये एक ऐसी टीम है जो युवा भारतीय खिलाड़ियों की प्रतिभा को तराशती आई है। और जैसे आईपीएल में 2008 से लेकर 2010 तक में चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा था, लेकिन शुरुआत में मुझे मौके कम मिले थे और मैं बेंच पर ही बैठकर मौके मिलने का इंतजार करता रहा। लेकिन दूसरी तरफ रविंद्र जडेजा को भी उस समय रॉयल्स टीम का हिस्सा थे, उन्हें राजस्थान ने खेलने के मौके दिए। आप कह सकते हैं कि राजस्थान रॉयल्स ऐसी टीम रही है जो भारतीय टैलेंट को सामने लाती रही है। जिस तरह से रॉयल्स की टीम ऑपरेट होती आ रही है और मेरे हिसाब से ये टीम वक्त के आगे सोचती है। और आर अश्विनी आईपीएल के शुरुआत में चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा थे और इस टीम से ही उन्हें शुरुआती मैचों में खेलने का मौका नहीं मिला था और इसी बात की भड़ास उन्होंने हालिया इंटरव्यू में निकाल दी है।